हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन सीखेंगे कि एक्सेल की सेल को कैसे लॉक अनलॉक करते हैं। जैसे मेरे पास ये सीट है, इसके अंदर प्रोडक्ट है। प्रोडक्ट को बार बार चेंज नहीं करना है तो ये लॉक है, और महीने हैं इनको बार बार चेंज नहीं करना है तो ये भी लॉक है। और नीचे अगर मैंने इनकी टोटल डाल रखी है जहाँ पे फॉर्मूला डाल रखा है उसको भी मुझे चेंज नहीं करना है तो ये भी लॉक है। और अंदर जो मैंने सेल कर रखी है उसको अगर मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, पैंतीस सौ की जगह तीन हज़ार करता हूँ तो वो चेंज हो रहा है क्योंकि ये मुझे चेंज करना है। तो अपन आज के इस वीडियो में ये सीखेंगे कि कैसे सेल में लॉक करना है और कैसे अनलॉक करना है। चलिए अपन चलते हैं सेकंड शीट के अंदर। सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके पूरी शीट को सिलेक्ट करनी है, फिर राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करके आपको जाना है फॉर्मेट सेल के अंदर। फॉर्मेट सेल के अंदर देखिए आपको यहाँ पे मिलेंगे जैसे नंबर है, अलाइनमेंट है, फॉन्ट है, बॉर्डर है, फिल है। आपको जाना है प्रोटेक्शन के अंदर और यहाँ पे जो लॉक वाला है उस पर टिक मार्क करना है और ओके करना है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि जो डेटा एडिटेबल रखना है उसको सेलेक्ट करना है और उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके वापस वही फॉर्मेट सेल के अंदर जाके और जो आपने प्रोटेक्शन के अंदर प्रोटेक्शन में लॉक्ड कर रखा था उसको अनलॉक करना है और ओके करना है। अभी भी देखिए अपनी शीट लॉक नहीं हुई है। इसके लिए अभी क्या करना है, आपको फाइनल स्टेप करना है। आपको रिव्यू में जाना है और रिव्यू में जा कर के Protect Sheet पे क्लिक करना है। रिव्यू के अंदर Protect Sheet, और जैसे Protect Sheet के अंदर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये बताएगा लॉक सेलेक्ट लॉक सेल और सेलेक्ट अनलॉक सेल। यहाँ पे आपको डालना है पासवर्ड। अभी अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कोई पासवर्ड नहीं डाल रहे हैं और इसको सीधा ओके कर रहे हैं। तो अभी देखिए आपकी ये सीट है जो लॉक हो चुकी है। अभी आप कहीं पे भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लिख नहीं पाएंगे, कुछ भी एडिट नहीं कर पाएंगे। और जो सीट आपने जो डेटा एडिटेबल के लिए सेलेक्ट किया था वहाँ पे आप एडिट कर सकते हो। जैसे मेरी किसी सेल की वैल्यू है, अगर मुझे इसको चेंज करना है तो मैं यहाँ पे चेंज कर पाऊँगा क्योंकि इसको आपने अनलॉक रखा है। तो दोस्तों ये है एक्सेल के अंदर किसी शीट को लॉक करना। अगर इसी शीट को वापस आपको अगर अनलॉक करना है तो रिव्यू के अंदर जा कर के ये अनप्रोटेक्ट शीट करना है और आप इसको कहीं पे भी एडिट कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल के अंदर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना।